दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल उन्नीस सौ चौरानवे की पच्चीस सबसे बड़ी फिल्मों के बारे में, यानी कि साल उन्नीस सौ चौरानवे की टॉप पच्चीस फिल्मों के बारे में हम बात करेंगे। पहले नंबर पर कौन सी फिल्म थी, पच्चीसवें नंबर पर कौन सी फिल्म थी, सभी फिल्मों के Box Office Collection के बारे में, बजट के बारे में, Hit Or flop के बारे में, तो सारी जानकारी आपको देने वाला हूं इस वीडियो में, तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले कि साल उन्नीस सौ चौरानवे में पच्चीसवें नंबर पर कौन सी फिल्म थी। फिल्म का नाम था साजन का घर। फिल्म में हमें नजर आए थे ऋषि कपूर, जूही चावला और जॉनी लीवर। फिल्म को डायरेक्ट किया था सुरेंद्र कुमार बोहरा ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन चार करोड़ रुपए था। Box Office इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर flop साबित हुई थी। चौबीसवें नंबर पर थी कभी हाँ कभी ना। फिल्म में हमें नजर आई थी शाहरुख खान, सुचित्रा कृष्णमूर्ति और दीपक तिजोरी। फिल्म को डायरेक्ट किया था कुंदन शाह ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए था। Box Office इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ नब्बे लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन छह करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर सेमी हिट साबित हुई थी। तेईसवें नंबर पर थी अंत। सुनील शेट्टी, सौम्या अली और परेश रावल इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था संजय खन्ना ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ तीस लाख रुपए था। Box Office इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ पिचानवे लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन सात करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर सेमी हिट साबित हुई थी। बाईसवें नंबर पर थी ईना मीना डीका। ऋषि कपूर, विनोद खन्ना और जूही चावला इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था डेविड धवन ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन तीन करोड़ नब्बे लाख रुपए था। Box Office इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर flop साबित हुई थी। इक्कीसवें नंबर पर थी Zamane se kiya darna। संजय दत्त, रवीना टंडन और जॉनी लीवर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था बॉबी राज ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन तीन करोड़ रुपए था। Box Office इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ दस लाख रुपए कमाए थे और ये फिल्म Box Office पर एवरेज साबित हुई थी। बीसवें नंबर पर थी Khuddar. पच्चीस मार्च उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Govinda, करिश्मा कपूर, शक्ति कपूर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था इकबाल दुर्रानी ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन ढाई करोड़ रुपए था। Box Office इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ पचास लाख रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर सेमी हिट साबित हुई थी। उन्नीसवें नंबर पर थी the gentleman. अठारह नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को रिलीज किया गया था इस फिल्म को। चिरंजीवी, जूही चावला और परेश रावल इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था महेश भट्ट ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन साढ़े चार करोड़ रुपए था। Box Office इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ साठ लाख रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर flop साबित हुई थी।
अठारहवें नंबर पर थी ऐलान। अक्षय कुमार, अमरीश पुरी और मधु इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था गुड्डू धनोआ ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन ढाई करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ इकसठ लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन नौ करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई थी। सत्रहवें नंबर पर थी गोपी किशन। करिश्मा कपूर, शिल्पा शिरोडकर और सुनील शेट्टी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था मुकेश दुग्गल ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ साठ लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई थी। सोलहवें नंबर पर थी अंजाम। शाहरुख खान, माधुरी दीक्षित और दीपक तिजोरी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राहुल रावल ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन पांच करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने पांच करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन दस करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। पंद्रहवें नंबर पर थी अंदाज अपना अपना। आमिर खान, करिश्मा कपूर, रवीना टंडन और सलमान खान इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राजकुमार संतोषी ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन छह करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने पांच करोड़ तीस लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। चौदहवें नंबर पर थी अंदाज। अनिल कपूर, जूही चावला और करिश्मा कपूर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था डेविड धवन ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन चार करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने पांच करोड़ पैंतीस लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। तेरहवें नंबर पर थी ये दिल लगी। अक्षय कुमार, काजोल और सैफ अली खान इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था नरेश मल्होत्रा ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन ढाई करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने पांच करोड़ सत्तर लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन ग्यारह करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। बारहवें नंबर पर थी इंसानियत। ग्यारह मार्च उन्नीस सौ चौरानवे को रिलीज किया गया था इस फिल्म को। अमिताभ बच्चन, जया प्रदा और सनी देओल इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था टोनी जुनेजा ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन साढ़े पांच करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने छह करोड़ रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। ग्यारहवें नंबर पर थी Dilwale. चार फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म। अजय देवगन, सुनील शेट्टी, रवीना टंडन और परेश रावल इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था हैरी बावेजा ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने साढ़े छह करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन बारह करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। दसवें नंबर पर थी आतिश।
आदित्य पंचोली, रवीना टंडन और संजय दत्त इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था संजय गुप्ता ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन तीन करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने छह करोड़ पचपन लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। नौवें नंबर पर थी Vijaypath. Ajay देवगन, सुरेश ओबराय और तब्बू इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था फारूक सिद्दीकी ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन तीन करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने छह करोड़ साठ लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। आठवें नंबर पर थी 1942 ए लव स्टोरी। अनिल कपूर, जैकी श्रॉफ और मनीषा कोइराला इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था विधु विनोद चोपड़ा ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन साढ़े छह करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने सात करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। सातवें नंबर पर थी Suhaag. चार नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म। अजय देवगन, अक्षय कुमार, करिश्मा कपूर और नगमा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था संदेश कोहली ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन तीन करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने सात करोड़ दस लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन तेरह करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। छठवें नंबर पर थी लाडला। 25 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई थी ये फिल्म। अनिल कपूर, श्रीदेवी और अनुपम खेर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था राज कंवर ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन साढ़े तीन करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने सात करोड़ पंद्रह लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। पांचवें नंबर पर थी मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी। इस फिल्म में हमें नजर आए थे अक्षय कुमार, सैफ अली खान, शिल्पा शेट्टी और शक्ति कपूर। फिल्म को डायरेक्ट किया था समीर मालकर ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन चार करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने आठ करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। चौथे नंबर पर थी Raja Babu. Govinda, करिश्मा कपूर, शक्ति कपूर और कादर खान इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था डेविड धवन ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन तीन करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने आठ करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। तीसरे नंबर पर थी क्रांतिवीर। अतुल अग्निहोत्री, डिम्पल कपाड़िया और नाना पाटेकर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था मेहुल कुमार ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन साढ़े तीन करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने नौ करोड़ पैंतीस लाख रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। दूसरे नंबर पर थी Mohra. अक्षय कुमार, नसीरुद्दीन शाह, रवीना टंडन और सुनील शेट्टी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राजीव रॉय ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन चार करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने बारह करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन तेईस करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी।
और पहले नंबर पर थी साल उन्नीस सौ चौरानवे में हम आपके हैं कौन। माधुरी दीक्षित, मोहनीश बहल और सलमान खान और अनुपम खेर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था सूरज बड़जात्या ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन सात करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तिहत्तर करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन एक सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो दोस्तों ये पच्चीस फिल्में थी साल उन्नीस सौ चौरानवे की टॉप पच्चीस में रहने वाली। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अभी साल उन्नीस सौ पचानवे का टॉप पच्चीस फिल्मों का वीडियो बनाना चाहिए या नहीं, कमेंट में येस और नो जरूर लिखिएगा। Thank you.